Sarfaraz अपने घर वालों के सामने अपने नज़रियत को लेकर खड़ा है। उसकी बातें अक्सर उसके वालिदैन को समझ नहीं आती। उसके वालिद उससे अक्सर सख्त वार्निंग्स देते हैं कि वो बड़े बुजुर्गों की इज्जत करे। ये तनाव सरफराज के लिए बहुत मुश्किल बन जाता है। हर सुबह एक किरदार जल्दी उठकर नमाज पढ़ता है और फिर अपने यूनिवर्सिटी के कामों के लिए तैयार होता है। यह रूटीन उसके दिन को एक मंजर देता है और उसकी ज़िंदगी को एक तरतीब में रखता है। एक दिन उसको तालीम जारी रखने का मौका मिलता है। यह ऑफ़र उसके लिए सपोर्ट और प्रोग्रेसिव वैल्यूज़ का इजहार है। उसको यह भी कहा जाता है कि वो अपने फ्यूचर को सीरियसली ले और अपनी तालीम को जारी रखे। नौशरवान पर एक हमला होता है जो बहुत सीरियस है। उसकी फैमिली इस बात से बहुत परेशान है और सिक्योरिटी बढ़ाने की ज़रूरत महसूस होती है। पुराने और नए दुश्मनों से बचने के लिए कुछ एडिशनल लोग भी भेजे जाते हैं। इस हमले से बचने पर फैमिली खुदा का शुक्र अदा करती है। वो लोगों को चैरिटी देते हैं और कुर्बानी करते हैं जो कि कल्चरल सिग्निफिकेंस रखता है। इससे उन्हें यह लगता है कि यह उनके लिए प्रोटेक्शन और ब्लेसिंग्स लाएगा। कशमाला इस टेंस एटमॉस्फेयर में बहुत बेचैन महसूस करती है। उसके आसपास के सीरियस डिस्कशंस उसको सफोकेट करते हैं। उससे फ्रेश एयर लेने की सलाह दी जाती है ताकि वो अपने आप को बेटर महसूस कर सके। फ़िज़ा अपनी माँ से मिलने घर जाती है। उसकी माँ पिछले दिन के वाक़यात से बहुत परेशान होती है और फ़िज़ा उसको तसल्ली देने की कोशिश करती है। यह इमोशनल एक्सचेंज फैमिली की बॉन्डिंग और एक दूसरे के केयर को हाईलाइट करता है। फ़िज़ा के वालिद उसकी विजिट पर बहुत गुस्सा होते हैं। वो इसे एक धोखा समझते हैं और फ़िज़ा और उसके शौहर को धमकी देते हैं। यह रिएक्शन गुस्से और बेइज्जती का इजहार है जो फैमिली डायनामिक्स को और भी मुश्किल बनाता है। नौशरवान फ़िज़ा को उसका नया घर दिखाता है, एक बहुत बड़ा मैंशन जो अब उसका है। इन दोनों की गुफ्तगू नौशरवान के ट्रबल्ड पास्ट को रिवील करती है, जिसमें उसके भाई का कत्ल भी शामिल है। नौशरवान उससे वादा करता है कि वो सब कुछ उसके साथ शेयर करेगा। फ़िज़ा अपनी फिक्रें नौशरवान से शेयर करती है कि उनकी शादी को उसके वालिदैन से क्यों छुपाया गया। उसे डर है कि कहीं नौशरवान उससे दूर ना हो जाए। नौशरवान उसको यकीन दिलाता है कि वो उसके साथ हमेशा रहेगा। नौशरवान अपना घर फ़िज़ा के नाम कर देता है। ये एक बहुत बड़ा फैसला है जो फ़िज़ा को सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी का एहसास दिलाता है। यह इस बात का सबूत है कि नौशरवान का प्यार और कमिटमेंट फ़िज़ा के लिए कितना गहरा है। जुनायरा नौशरवान की मोहब्बत पर जलन महसूस करती है। वो अपने मेड से मशवरा करती है कि कैसे अपनी हालत को।